पेंशन धारकों की बल्ले बल्ले आज 12 बजे कैबिनेट की बैठक में पेंशन बढ़ाने पर फाइनल फैसला लिया गया। पेंशनर्स को अब नई पेंशन का लाभ मिलेगा। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने दी सहमति। अब पेंशन बढ़ाने का इंतजार खत्म।
EPS 95 पेंशन धारकों की पेंशन को लेकर बहुत ही बड़ी खुशखबरी। पेंशनर्स पर वित्त मंत्री भी मेहरबान। पेंशन को लेकर एक नया अपडेट जारी हो चुका है, जिसके अनुसार जो EPFO के सब्सक्राइबर है, जो खाता धारक है और EPS 95 पेंशन धारक, उन सभी को शानदार सौगात देने की तैयारी की जा रही है। तो क्या वित्त मंत्रालय से आपकी पेंशन को लेकर अपडेट होने वाला है? साथ ही जो आपकी पेंशन की राशि बढ़ाने को लेकर जो NAC की टीम के द्वारा पिछले काफी लंबे समय से संघर्ष किया जा रहा था, तो NAC की टीम से भी आपकी पेंशन को लेकर बहुत बड़ी अपडेट मिली है। तो हायर पेंशन और मिनिमम पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर जो आप सभी मांग करें कि पेंशन धारकों को हायर पेंशन का भी फायदा मिले और मिनिमम जो पेंशन की राशि मिलती है एक हजार रुपये की, जिस राशि में बढ़ोतरी की जाए तो आपकी पेंशन से जुड़ी बहुत बड़ी खबर मिली है। तो NAC की टीम के द्वारा भी आपकी पेंशन को लेकर बड़ी खबर मिली है और उनसे लाइव बात करेंगे। NAC के अध्यक्ष कमांडर अशोक रावत भी लाइव जुड़ चुके हैं और पेंशन से जुड़ी तमाम जो आपकी मांगों को लेकर लंबित मुद्दे हैं, जैसा कि पेंशन मिनिमम बढ़ोतरी जो एक हजार रुपए की राशि को लेकर हायर पेंशन है, मेडिकल की सुविधा, इन तमाम मुद्दों के बारे में बात करेंगे लाइव और पेंशन से जुड़ी जानकारी को जानेंगे। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। चलिए जानते हैं कमांडर अशोक रावत से लाइव आपकी पेंशन से जुड़ी जानकारी क्या होने वाली है।
तो इतने बड़े क्षेत्र के लोगों का जो जीवन यापन का प्रश्न है, अब उन्होंने हर महीने पैसे भरे हैं, अपने पेंशन के लिए हर महीने पैसे भरे हैं। और पैसे कितने भरे हैं? पहले 417 भरते थे हर महीने, फिर 541, अभी 1250 2014 से। तो इतने पैसे भरने के बावजूद जब आप नॉर्मल पोस्टल का हिसाब देखोगे, आरडी का, रिकरिंग डिपॉजिट का, तो हर आदमी के सरकार के पास तकरीबन और या ज़्यादा 20 लाख रुपए हैं।
तो आपकी पेंशन को लेकर सबसे पहली बड़ी अपडेट आ रही है, जो EPS 95 पेंशन धारक है उनको सुप्रीम कोर्ट से भी बहुत बड़ा फैसला बताया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने आपकी पेंशन को लेकर स्पष्टीकरण जारी किया है। तो सुप्रीम कोर्ट में क्या आपकी पेंशन को लेकर अब स्पष्टीकरण जारी किया है और इस अपडेट की पूरी सच्चाई क्या होने वाली है, जिसके अनुसार जो पेंशन की चार सूत्री मांगे जिसको लेकर हल निकाला गया है और पेंशन धारकों की पेंशन की नई यानी कि जो सूची जारी हुई है जिसके अनुसार पेंशन आपको मिलेगी। तो नई सूची में आपके पेंशन को लेकर क्या नियम शर्तें होगी और किन पेंशन धारकों को कितनी पेंशन मिलेगी और NAC की टीम के द्वारा आपकी पेंशन जो यानी कि EPS की जो राशि मिलती है एक हजार रुपये की, जिसे बढ़ाने को लेकर जो पेंशन धारकों को आश्वासन भी दिया कि उनकी पेंशन की मांग है वो सरकार जल्द मंजूर करेगी। और NAC की टीम के द्वारा जो पेंशन धारकों ने क्या मुलाकात करके कहा वो भी जानेंगे। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि आपकी जो पेंशन को लेकर जो नई यानी कि सूची जारी हुई है जिसके अनुसार पेंशन आपको कितनी मिलेगी और कैसे आपके जो नए नियम रहेंगे और उस अपडेट की पूरी सच्चाई को भी जानते हैं। तो आपकी पेंशन को लेकर जो नई सूची जारी हुई है जिसमें इस तरह की जानकारी मिली है कि जो पेंशन धारक EPS की उन सभी को पेंशन की राशि में बढ़ोतरी मिलेगी। उसके लिए तीन लिस्टें जारी हो चुकी है अलग अलग। इस तीन लिस्टों के अनुसार आपको पेंशन मिलेगी। तो आपको उनकी जो पेंशन कितनी मिलेगी और आपके लिए कौन सी लिस्ट है जिसके अनुसार आपको जो पेंशन मिलेगी इसको विस्तार से जानते हैं। जिसमें कि जो पहली लिस्ट जारी हुई है जिसमें बात करें तो अठारह लाख EPS 95 पेंशन धारक है उनको जो पेंशन मिलेगी पाँच हज़ार रुपये की और साथ में उन्हें डीए मिलेगा, ऐसी जानकारी मिली है जो फ़र्स्ट लिस्ट जारी हुई है उसके अंदर। तो अगर आपकी जो एज वर्तमान में अट्ठावन साल से अधिक है, आप रिटायर्ड हुए हैं और आपकी पैंसठ वर्ष से एज कम है तो फिर आपकी पेंशन की राशि मिलेगी आपको मिनिमम पाँच हज़ार रुपये प्लस डी यानी कि पाँच हज़ार रुपये की मिनिमम पेंशन साथ में डी और मेडिकल की सुविधा का आपको साथ में लाभ मिलेगा और हायर पेंशन भी मिलेगी। बात करें दूसरी लिस्ट की तो दूसरी लिस्ट के अंदर जो पेंशन धारक आएँगे, बाईस लाख EPS ninety five pension धारक है, उनको साढ़े सात हज़ार रुपये की पेंशन के साथ में डीए मेडिकल सुविधा और साथ में हायर पेंशन का भी फ़ायदा मिलेगा। तो उनके लिए शर्त ये होने वाली कि उनकी वर्तमान में जो एज है, अगर आपकी एज पैंसठ से पिचहत्तर वर्ष के बीच में है तो फिर आपको पेंशन मिल सकती है साढ़े सात हज़ार रुपये की और साथ में डीए और मेडिकल की सुविधाएँ और हायर पेंशन। बात करें तीसरी लिस्ट की तो तीसरी लिस्ट के अंदर ऐसी जानकारी मिली है तो यानी कि पच्चीस लाख EPS ninety five pension धारक उनको नौ हज़ार प्लस डीए की पेंशन मिल सकती है और उनके लिए शर्त ये होने वाली कि उनकी वर्तमान में एज है जो यानी कि पिचहत्तर वर्ष से अधिक होनी चाहिए। यानी कि आपकी एज पिचहत्तर यानी कि वर्ष से अधिक है, जैसा कि अस्सी साल है या पिचासी साल है, यानी कि आपकी एज वर्तमान में सेवेंटी फाइव वर्ष से अधिक है तो फिर आपको पेंशन मिलेगी नौ हज़ार। और वैसे कि अगर अट्ठावन साल से आपकी एज अधिक है और पैंसठ वर्ष के बीच में तो पाँच हज़ार रुपये की पेंशन और पैंसठ से पिचहत्तर वर्ष के बीच में आपकी एज है तो फिर सात हज़ार पाँच सौ रुपये की पेंशन मिलेगी। ऐसी जानकारी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मिली कि एनएसए की टीम के द्वारा जो मुलाकात हुई पेंशन को लेकर, उसके बाद ऐसी जानकारी मिली है और पेंशन धारकों ने एनएसए की टीम को क्या पेंशन को लेकर कहा है तो फ़िलहाल ये जानकारी जो बताई जा रही है तीन लिस्टों की, यह जानकारी अधिकारी का कोई भी जारी नहीं हुई, न तो सुप्रीम कोर्ट ने जारी किया है, न EPFO ने जारी किया है और न एनएसए की टीम से ऐसी कोई आधिकारिक अपडेट मिली है। ये मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जानकारी बताई जा रही है, लेकिन ऐसा फैसला कोई भी आपकी पेंशन से जुड़ा जारी नहीं हुआ है। अब बात करते हैं कि जो पेंशन धारक ईपीएस के, उन्होंने जो मुलाकात की एनएसए की टीम के द्वारा, तो यहाँ पर पेंशन धारकों ने क्या सरकार से मांग रखी और जो पेंशन धारकों को एनएसए की टीम ने क्या यानी कि जो आश्वासन दिया जिसके अनुसार आपकी पेंशन कितनी बढ़ेगी, आइए जानते हैं। पेंशन धारकों ने जो एनएसए की टीम से मुलाकात करते हुए कहा है कि जो बुज़ुर्ग पेंशन धारक है, जो रिटायर्ड हो जाते हैं, उसके बाद उनका जो पेंशन एक ही ज़रिया होती है कमाई का, वो भी जो वर्तमान में मिलती है एक हज़ार रुपये की, जिससे वो अपना जीवन यापन नहीं कर पाते हैं। तो पेंशन धारकों ने जो एनएसए की टीम से भी मांग की और एनएसए की टीम के द्वारा भी काफ़ी लंबे समय से पेंशन धारकों की चार सूत्री मांगों को लेकर संघर्ष जारी है कि सरकार मिनिमम पेंशन की राशि में इजाफा करे। तो वैसे में पेंशन धारक के जो कामगार है, बुज़ुर्ग पेंशन धारक वो मांग करे कि उनकी जो पेंशन की राशि में इजाफा किया जाए। वैसे कि अगर एक हज़ार रुपये की राशि की बात करें तो वर्तमान में महँगाई को देखें तो एक हज़ार रुपये की राशि बहुत ही कम है और पेंशन धारकों ने मांग किया है कि सरकार जो एक हज़ार रुपये की पेंशन देती है उन, उनसे यानी कि उनका जीवन यापन भी नहीं होता है, तो उनको एक हज़ार रुपये की पेंशन से भोजन भी यानी कि उनका खरीदना पड़ता है, चाहे चाहे कहे तो वस्त्र है, चाहे आवास है, चाहे मेडिकल की सुविधाएँ, तो इन तमाम जो सुविधा उनका लाभ बुज़ुर्ग पेंशन धारकों को मिलना चाहिए, क्योंकि वो एक हज़ार रुपये की जो ये सारी सुविधाएँ वो तो नहीं खरीद सकता है। तो वैसे में अगर बात करें तो उनकी जो पेंशन की राशि में बढ़ोतरी को लेकर जो पेंशन धारक मांग करे कि उनकी सरकार एक हज़ार रुपये की पेंशन को बढ़ाए, जो वर्तमान में बहुत ही कम है और महँगाई को देखते हुए। जो पेंशन धारकों ने साथ में ये भी कहा है कि जो विधायक है, सांसद है, जो नेता लोग हैं, जिनको जो पेंशन मिलती है, जो वो मोटी रकम भी उनको अच्छी पेंशन भी मिलती है और सुविधाएँ वो भी जीवन भर मिलती हैं, लेकिन जिन्होंने अंशदान भी नहीं किया है और जो पेंशन धारक है जिन्होंने अंशदान किया है फिर भी उनको जो पेंशन की राशि है एक हज़ार रुपये की मिलती है। तो पेंशन धारक मांग कर रहे हैं कि उनकी पेंशन की राशि में सरकार इजाफा करे और एनएसए की टीम के द्वारा भी मांग की गई है कि जो पेंशन की मांगों को मंजूर करवाए। तो वैसे में राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में जो सूखी रोटी खा करके बुज़ुर्ग पेंशन धारक है उन्होंने जो यानी कि अंशदान किया है कामगार बुजुर्गों ने, फिर भी उनको जो एक हज़ार रुपये की पेंशन दिया जाता है, जिसके चलते उन्हें गरीब बूढ़े पेंशन धारक है, उनको सिर्फ पेंशन धारक है उनकी कोटी में रह करके सिर्फ उनकी सारी सुविधाएं वो भी यानी कि छीन ली जाती हैं, जो देश के अन्य गरीब बूढ़े लोग उनको सरकार देती है। इस तरह का पेंशन धारकों ने कहा है। तो आपकी पेंशन को लेकर इस तरह की जानकारी होने वाली है। अगली बड़ी अपडेट आ रही है। तो वित्त मंत्रालय से फिलहाल क्या आपकी पेंशन को लेकर अपडेट बताई जा रही है? तो वित्त मंत्रालय ने कोई फिलहाल आधिकारिक ऐलान जारी नहीं किया है। तो इस तरह की जानकारी बताई जा रही है कि वित्त मंत्रालय के द्वारा कि सरकार के द्वारा पेंशन धारक है उनकी वेतन लिमिट को लेकर तैयारी की जा रही है। इनके सरकार कर्मचारी को बड़ी राहत देने की तैयारी करी है। इसके लिए कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO के तहत सामाजिक सुरक्षा का दायरा बढ़ाने की योजना बताई जा रही है और इसके तहत पीएफ खाते में योगदान के लिए न्यूनतम जो वेतन है आपका पंद्रह हजार रुपये का वेतन लिमिट, जिससे कि बढ़ा करके इक्कीस हजार रुपये भी किया जा सकता है। तो इसका सीधा मतलब यही होगा कि पीएफ और पेंशन खाते में अधिक राशि जाएगी तो आपको इसका अधिक फायदा होगा। तो दोबारा आपका वेतन लिमिट बढ़ाने को लेकर यानी कि विचार किया जा रहा है। पीएफ के लिए सैलरी लिमिट बढ़ाने का प्रस्ताव पिछले कई वर्षों से लंबित पड़ा था और इस बार यानी कि इसको लेकर फिर चर्चा हो रही है कि वेतन लिमिट को बढ़ाया जाए। पेंशन धारक उनकी जो प्रमुख मांग है उनको लेकर यानी कि हम मूल्यांकन करें और केंद्र के अंदर जो नई सरकार आएगी उसके द्वारा इस संबंध में निर्णय भी लिया जा सकता है पेंशन धारकों की जो पेंशन है उसको लेकर। और ऐसा करना एक सार्वभौमिक सामाजिक सुरक्षा प्राप्त करने की दिशा में भी एक मजबूत कदम भी होगा। अधिकारियों के अनुसार वेतन सीमा बढ़ाने से सरकार और निजी क्षेत्र दोनों पर इसका भारी वित्तीय प्रभाव भी पड़ेगा। तो लाखों कर्मचारियों को इसका लाभ भी होगा, क्योंकि यहाँ पर अधिकारी ने बताया कि बढ़ी हुई वेतन लिमिट से लाखों श्रमिकों को लाभ भी होगा, क्योंकि अधिकांश राज्यों में न्यूनतम जो मजदूरी अठारह हजार रुपये से लेकर के पच्चीस हजार रुपये के बीच में जो कि सैलरी लिमिट में, उस वजह से वे किसी भी प्रकार की सामाजिक सुरक्षा से वंचित हो जाते हैं। तो 2014 में जो बदलाव हुआ था उसके बाद एक बार फिर से आपकी वेतन लिमिट में बदलाव किया जा सकता है। इस तरह की मांग की जा रही है कि आपका वेतन लिमिट इक्कीस हजार रुपये किया जा सकता है। अगर आपका वेतन लिमिट बढ़ता है तो आपका कितना योगदान होगा पीएफ में? तो अगर बेसिक आपका सैलरी लिमिट पंद्रह हजार रुपये से बढ़ा करके इक्कीस हजार रुपये हो जाता है तो कर्मचारी का पीएफ में योगदान भी बढ़ करके दो हजार पाँच सौ बीस रुपये हो जाएगा, जो कि अभी पंद्रह हजार रुपये की लिमिट से देखा जाए तो अठारह सौ रुपये होता था। वही नियोक्ता भी इतना ही योगदान करेगा, जिससे कि सत्रह सौ उनचास रुपये आपके पेंशन खाते में जाएंगे। बची हुई शेष की राशि यानी कि सात सौ इकहत्तर रुपये जो पीएफ खाते में जमा होगी। तो इस तरह का आपकी पेंशन को लेकर जानकारी बताई जा रही है, लेकिन कोई आधिकारिक अभी तक कंफर्म अपडेट नहीं मिली है कि आपकी फिक्स कितनी पेंशन बढ़ेगी। तो मामला अभी पेंशन जुड़ा लंबित है, पेंशन धारकों को इंतजार भी करना पड़ सकता है। लेकिन जो NAC की टीम के द्वारा पेंशन धारकों को आश्वासन दिया जा रहा है कि पेंशन धारक है जो अपना धैर्य बनाए रखे, उनकी जो चार सूत्रीय पेंशन को लेकर मांगे वो जल्दी मंजूर होगी। जो केंद्र के अंदर नई सरकार आएगी उसके द्वारा भी पेंशन धारक अपनी मांगी जारी रखेंगे और जो उनको बड़ी राहत देखने को मिलेगी, ऐसा कहा गया है।